नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत साहब का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video mein ham aapko batane wale hain Rajiv Gandhi prodyogiki vishwavidyalay के स्टूडेंट अपना enrollment form Kaise fillup करें। जी हाँ दोस्तों, जो नए स्टूडेंट rgpv में एडमिशन लिए हैं उन सभी छात्रों को अपना enrollment form भरने का क्या प्रोसेस है, तो दोस्तों उसके लिए आप इस video को पूरा देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको R G P V dot A C dot in search करना है। जब सर्च करेंगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक इम्पोर्टेंट अलर्ट का बैनर शो हो रहा होगा। वहाँ पे एक आपको नीचे में ऑप्शन मिल रहा होगा registration and enrolment open for lateral entry third semester student. जो नए स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिए हैं उनका जो enrollment form fillup करना स्टार्ट हो गया है। तब आपको जस्ट उसी के सामने क्लिक here to view का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहां से आप देख सकते हैं कि student registration, your roll number, valid email ID, mobile number जो छात्रों को चाहिए registration करने से पहले। उसके बाद दोस्तों एक कलर फ़ोटो चाहिए और एक सिग्नेचर की कॉपी चाहिए। पासवर्ड आपको कैसा क्रिएट करना है उन सभी का instruction आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा, स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो चूज़ एडमिशन ईयर, यानी जो एकेडमिक कैलेंडर है जिस ईयर में आपने एडमिशन लिया है उसको आपको यहाँ से सेलेक्ट करने का एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको पूरा ईयर मिल जाएगा। तो जिस ईयर में आप एडमिशन लिए हैं, जो करंट ईयर होगा उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा कोर्स का, इंस्टीट्यूशन का और ब्रांच का। तो जिस कोर्स के लिए आपने अप्लाई किया होगा, जैसे बी ई, बी टेक, उसको क्लिक कर देना है या फिर diploma. उसके बाद दोस्तों इंस्टीट्यूशन यानी किस कॉलेज से आप पढ़ाई करना चाह रहे हैं, जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है उसको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। तब आपको अपने लिस्ट के हिसाब से उसको सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आपको ब्रांच का ऑप्शन मिलेगा, उस ब्रांच को सेलेक्ट कर लें जिस ब्रांच से आप पढ़ाई कर रहे हैं। उसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे ही आप सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का पूरा लिस्ट खुल जाएगा, जो कि उस कॉलेज में जितने छात्र एडमिशन लिए हैं उन सभी की लिस्ट ओपन हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं पूरा लिस्ट में उन सभी का नाम, फादर नेम, जेंडर और डेट ऑफ बर्थ मिल जाएगा। अब आपको जो भी आपका नाम होगा उसके जस्ट नाम के आगे एक सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा जो कि बॉक्स होगा, उस बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। जब आप उस बॉक्स पे क्लिक करते हैं दोस्तों तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहां से आप देख सकते हैं नाम, father name, DOB, date of birth, gender और कोर्स, ब्रांच नेम और इंस्टीट्यूट नेम, इन सभी की जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको रेसिडेंशियल एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर देना है। उसके बाद आपको अपना होम स्टेट और होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, पिन कोड फिलअप कर लेना है दोस्तों। उसके बाद मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है। फिर दोस्तों आपको अपना ईमेल आईडी फिलअप कर देना है, ब्लड ग्रुप यहाँ पे फिलअप कर देना है, अगर आपको पता है तो ठीक, नहीं तो यह दोस्तों ऑप्शनल है। उसके बाद दोस्तों यह यूज़र नेम है आपका, जो आपका enrollment नंबर है वही आपका यूज़र आईडी है। आप इसको नोट कर लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड जो होगा दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से क्रिएट कर लेना है। इस तरीके का आपको पासवर्ड एक क्रिएट कर लेना है। जब आप इस पासवर्ड को क्रिएट कर लेते हैं उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तब आपको फीस स्ट्रक्चर मिल जाएगा, जो कि आपको रजिस्ट्रेशन का फीस है। तो आप देख सकते हैं कि दो सौ साठ रुपये आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए दोस्तों दो ऑप्शंस मिल जाएंगे, एक यूनियन बैंकिंग की नेट बैंकिंग और दूसरा H D F C pay you बीच का। पे यू बीच से जाकर आप किसी भी बैंक का नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। जब इसको सेलेक्ट करके गो वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं दोस्तों तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। आप देख सकते हैं कि एक कैप्चा कोड आपको मिलेगा, जस्ट उसके ऊपर में एक बॉक्स मिलेगा। इस बॉक्स को क्लिक करें, कैप्चा कोड को फिलअप करके गो फॉर ऑनलाइन पेमेंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही कैप्चा कोड को फिलअप करके गो वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहां पे आपको ट्रांजैक्शन आईडी मिल जाएगी और click to confirm and go for payment का ऑप्शन मिलेगा। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो दोस्तों ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा जिस बैंक की नेट बैंकिंग को आपने सेलेक्ट किया है। अगर आप यूनियन बैंक की नेट बैंकिंग सेलेक्ट किए हैं तो वह रिडायरेक्ट कर देगा आपको उस पोर्टल पे। और दोस्तों अगर आपने H D F C pay you बीच को सेलेक्ट किया है तब आपको उसका पेमेंट गेटवे के लिए सेलेक्ट कर देगा, जहां से आप अपनी नेट बैंकिंग को सेलेक्ट करके उसको पेमेंट कर लें। पेमेंट कर लेने के बाद दोस्तों आप डायरेक्ट लॉगिन के लिए प्रोसेस करें। तो दोस्तों लॉगिन करने के लिए आप सर्च करें R G P V dot A C dot in slash login slash student login. जब आप सर्च करते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ पे आपका enrollment नंबर यहाँ पे फिलअप कर देना है, पासवर्ड फिलअप कर देना है, कैप्चा कोड को फिलअप करके लॉगिन साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। अब आपको एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों स्टूडेंट सर्विसेज का, तब आप स्टूडेंट सर्विसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्टूडेंट सर्विसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तब आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। एक ऑप्शन मिल रहा होगा दोस्तों फिल enrollment form का, तब आपको फिल enrollment form वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फिल enrollment form वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा शो माई enrollment form का। उसके जस्ट ऊपर में इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा कि आपको फॉर्म भरने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट या फिर अन्य चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि पूरा इंस्ट्रक्शन आपको मिल जाएगा, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, टीसी, बारहवीं का रिजल्ट, काउंसलिंग, एडमिशन, एमपी, उन सभी की जानकारी मिल जाएगा। अब आपको शो माई enrollment form वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप शो माई enrollment form वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तब आपके सामने स्टूडेंट की एकेडमिक डिटेल्स ओपन हो जाएगी, जैसा कि नाम, father name, date of birth, किस कॉलेज से पढ़ाई कर रहे हैं, इन सभी की जानकारी मिल जाएगी, मोबाइल नंबर। उसके बाद दोस्तों कुछ बेसिक डिटेल आपको फिलअप करना है स्टूडेंट पर्सनल डिटेल में, जैसा कि आपको अपना जो फादर का नेम होगा वो मिल जाएगा, मदर नेम फिलअप करना है, कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है, धर्म सेलेक्ट कर लेना है, नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेना है, आधार नंबर फिलअप करना है, जो परमानेंट एड्रेस है उसको फिलअप करके रखना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में स्क्रॉल करेंगे तब आपको क्वालिफिकेशन डिटेल सेलेक्ट करनी है। तो सबसे पहले आप अपनी जो डिटेल है सही तरीके से फिलअप करें, क्योंकि अगर एक बार enrollment गलत हो जाएगा तब आपको प्रॉब्लम हो सकती है। उसको आप सही तरीके से ही फॉर्म को फिलअप करें। तो दोस्तों अब आपको स्टूडेंट एडमिशन डिटेल का ऑप्शन मिलेगा, जहां से आपको आपका एडमिशन का जो प्रकार है उसको सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो एडमिशन का जो प्रकार है दोस्तों आप देख सकते हैं, पीईटी की काउंसलिंग के तहत आपका एडमिशन मिला है कि सीएलसी राउंड के तहत मिला है कि बारहवीं बेस पे मिला है, एनआरआई स्टूडेंट है, अदर स्टेट नॉमिनी है, या फिर एलईएस diploma बेसिस, या फिर जेईई मेंस या बीएसएफ कोटा के थ्रू आपका एडमिशन हुआ है, उसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अगर जेईई मेंस के बेस पे हुआ है तो आपको कितना नंबर आपने पाया है उन सभी की डिटेल फिलअप करने के लिए बोला जाएगा। उसके जस्ट बाद में आपको मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन पूछा जाएगा, हिंदी मीडियम के हैं कि इंग्लिश मीडियम को, उसको फिलअप करने के लिए बोला जाएगा। उसके बाद दसवीं या फिर बारहवीं का जो भी बोर्ड होगा उसको फिलअप करने के लिए बोला जाएगा। अगर आपने दसवीं के बेस पे जो diploma किया है तो उसको आप पासिंग ईयर फिलअप करें या फिर बारहवीं का अपना पासिंग ईयर फिलअप करें और कितने में से कितना नंबर आपने पाया है उसको फिलअप कर देना कंपलसरी है। उसके जस्ट नीचे में दोस्तों आपको एक एडिशनल क्वालिफिकेशन पूछा जाएगा, तब आपको अपना जो अगर आपने diploma किया है, लेटरल एंट्री है, तब आपको अपना diploma का डिटेल आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है, कब आपने पास आउट हुआ है। तो दोस्तों आप कुछ इस तरीके से इस डिटेल को फिलअप कर लें, जैसा कि आपने अगर लेटरल एंट्री के थ्रू एडमिशन लिया है तब आपको यहाँ पे जो फाइनल सीजीपीए का रिज़ल्ट बनेगा उसको फिलअप कर लेना है। और यहाँ पे भी दोस्तों आपको एडिशनल क्वालिफिकेशन में भी सेम डिटेल फिलअप कर लेनी है। डिटेल को फिलअप कर लें। उसके जस्ट नीचे में आपको दोस्तों एक माइग्रेशन इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से डिटेल को वेरीफाई कर ले। वेरीफाई कर लेने के बाद आप सबमिट करें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, एक बार हम फिर से आपको बता दें, ऊपर में पर्सनल डिटेल फिलअप कर लें। उसके बाद जो दोस्तों आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल है आपको किस तरीके से फिलअप करनी है एक बार आप फिर से समझ लें उस चीज़ को। तो दोस्तों आपको यहाँ पे स्टूडेंट एडमिशन डिटेल में सबसे पहले मोड ऑफ एडमिशन यानी जिस तरीके से आपका एडमिशन हुआ है उसको सेलेक्ट कर लेना है। सीएलसी राउंड के तहत हुआ है तो सीएलसी सेलेक्ट कर लेना है, जेईई मेंस के बेस पे हुआ है तो जेईई मेंस सेलेक्ट कर लेना है, या फिर अन्य जितने भी प्रकार हैं उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जितने नंबर का एक ऑप्शन मिलेगा mark opted slash out of, कितने में से कितना आपने पाया है उसको सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो अगर आप जेईई मेंस के बेस पे हुए हैं तो जेईई मेंस का जो नंबर होता है उसको फिलअप करना है। अगर आप diploma होल्डर हैं यानी लेटरल एंट्री के थ्रू हुआ है तब आपको अपना जो सीजीपीए होगा उसको फिलअप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इंस्ट्रक्शन जो होगा किस लैंग्वेज में आप पढ़ाई करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। उसके बाद आपको दसवीं की डिटेल को फिलअप करने के लिए यहाँ पे बोला जाएगा। अगर आप diploma होल्डर हैं यानी दोस्तों diploma इंजीनियरिंग पहले से कंप्लीट कर चुके हैं तब आपको यहाँ पे दसवीं की जानकारी फिलअप करनी है। अदरवाइज़ आपको यहाँ पे बारहवीं की जानकारी फिलअप कर देनी है। बारहवीं में दोस्तों आप किस बोर्ड से पढ़ाई किए हैं उसको फिलअप कर लें, जिस भी बोर्ड से आप पढ़ाई किए होंगे यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों पासिंग ईयर और कितने में से कितना नंबर आपने पाया है उसको फिलअप कर लें। उसके बाद दोस्तों अगर आपने diploma किया है तब आपको यहाँ पे diploma की जानकारी फिलअप करनी है, यानी किस कॉलेज से आपने पढ़ाई किया है और कितने ईयर में पास आउट हुए हैं, किस ईयर में, और कितना आपका सीजीपीए या फिर परसेंटेज बना है। उसके जस्ट नीचे दोस्तों माइग्रेशन इन्फॉर्मेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, तब आप यहाँ पे उस यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर सकते हैं। तब आप सेलेक्ट यूनिवर्सिटी पे क्लिक करके या फिर जो सेलेक्ट टाइप है वहाँ पे आप जब क्लिक करते हैं तो यूनिवर्सिटी और बोर्ड का ऑप्शन मिलेगा। बोर्ड में अगर आप बारहवीं बेस पे हैं तो बारहवीं की डिटेल फिलअप कर लें। अगर आप diploma कर चुके हैं तब आपको यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करने के बाद पूरी यूनिवर्सिटी की लिस्ट खुल जाएगी जो कि यूनिवर्सिटी एमपी में है। उसके बाद यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करने के बाद ईयर को सेलेक्ट कर लेने के बाद अगर आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट नंबर है तो यहाँ पे फिल आपको यहाँ पे बोर्ड का नाम खुल जाएगा और यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करना है कि कब बारहवीं आप पास आउट हुए हैं, उसका जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है उसका नंबर फिलअप करने के लिए बोला जाएगा। अदरवाइज़ अगर आप यूनिवर्सिटी से पास आउट है कोई भी कोर्स, तब आपको यहाँ पे उस यूनिवर्सिटी का नाम सेलेक्ट कर लेना है जिस यूनिवर्सिटी से आप पास आउट हैं और किस ईयर में पास आउट हैं और उसका जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट नंबर है तो आपको उसको फिलअप कर देना है। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो अदर स्टेट वाले पे क्लिक करके सेम वही प्रोसेस कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे डिटेल को फिलअप कर सकते हैं। जस्ट नीचे में दोस्तों आपको फीस स्ट्रक्चर होगा, कितना आपको पेमेंट करना है फीस। तो दोस्तों डेढ़ सौ रुपीज़ आपको ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट करना है। फ़ीस पेमेंट करने के लिए मल्टीपल पेमेंट गेटवे मिलेगा, जैसा कि bill desk, Citrus, UBI, HDFC bank, Union Bank of India net banking. कोई भी आप पेमेंट मोड्स को सेलेक्ट कर लें। और उसके बाद अगर आप HDFC bank या फिर साइट्रस UBI या बिल डेस्क को सेलेक्ट करते हैं तब आपको यूपीआई के थ्रू भी पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। पेमेंट कर लेने के बाद दोस्तों जब आप पेमेंट करने के लिए अपना नेट बैंकिंग या फिर पेमेंट मोड्स को सेलेक्ट करके गो वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहां पे आपको एक बॉक्स मिलेगा। इस बॉक्स को क्लिक कर देना है। उसके बाद गो फॉर ऑनलाइन पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पेमेंट के लिए प्रोसेस करना है। जिस भी नेट बैंकिंग या फिर जिस भी पेमेंट गेटवे को आपने सेलेक्ट किया होगा उस पर यह रिडायरेक्ट कर देगा, वहाँ से आप उसको पेमेंट कर लें।
तो दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट कर लेते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा जो कि enrollment फीस कंफर्मेशन रिसिप्ट का शो होगा, जहां से आप क्लिक here to print वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको प्रिंट आउट ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको लॉगिन करनी है फिर से अपनी आईडी। तो जो स्टूडेंट लाइफ का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे एक लॉगिन का पेज मिलेगा, तब आपको इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप उस पर क्लिक करते हैं दोस्तों तब आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन कर लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। आप फिर से एक बार फिल enrollment form वाले ऑप्शन पे क्लिक करके शो माय enrollment form वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तब आपको एक इस तरीके का इंटरफेस होगा कि your enrolment form is in process forwarded to college. यह फॉर्म आपका कॉलेज लेवल पे चला गया है। अब आपको दोस्तों एक फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। उसके लिए थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको नीचे में आना है और वहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा स्टूडेंट प्रोफाइल का, तब आपको स्टूडेंट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टूडेंट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे जब आप क्लिक करते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। आप यहाँ पे क्लिक करके पहले फ़ोटो अपलोड कर दें, यहाँ पे क्लिक करके सिग्नेचर अपलोड कर दें। अगर आपको कोई अदर जानकारी अपलोड करना है तो पर्सनल डिटेल को भी अपडेट कर सकते हैं, कॉन्टेंट कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन को भी अपडेट कर सकते हैं। जैसे ही आप फ़ोटो को सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे अटैच सिग्नेचर या फिर अटैच फ़ोटो का ऑप्शन मिलेगा, उसको क्लिक करके इसको अपलोड कर दें। उसके बाद दोस्तों जब आप दोनों चीज़ों को अपलोड कर लेते हैं तब आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा व्यू रिपोर्ट का, तब आपको व्यू रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप व्यू रिपोर्ट पे क्लिक करते हैं तब कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा चूज़ रिपोर्ट का। तो चूज़ रिपोर्ट पे क्लिक करते हैं तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा दोस्तों enrollment form का, इसमें तब आपको enrollment form वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों उसी के नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा व्यू का। व्यू पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का प्रिंट आउट करने के लिए आपको रसीद मिलेगा। इसको आप प्रिंट आउट लेकर कॉलेज में फॉरवर्ड कर दें तो कॉलेज के द्वारा इसको अप्रूव कर दिया जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपना enrollment form fillup कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें। तो धन्यवाद दोस्तों video को देखने के लिए।